Hello and welcome you all to Lers crack it with Abhishek Gupta. तो गाइस वीडियो को पूरा देखिए, एंड तक वीडियो को देखिएगा, इसमें सब चीज़ें बताई गई हैं, बहुत अच्छे से आपको समझाया गया है, तो आप इसको पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। जो भी आपको डाउट आता है, कोई इसमें अगर सजेशन है, फीडबैक है, तो उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है यूट्यूब पे। और टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करिए। free telegram channel है, उसको ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है। सारे अपडेट्स वहीं पे आते हैं, सब चीज़ें वहीं पे मिलती हैं, तो उसको ज्वाइन करना बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कोई भी डाउट है, कोई भी फीडबैक है, तो उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा।
Let's crack it का ये चैनल जो यूट्यूब पे है उसको जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ से सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिएगा और यहाँ से सब्सक्रिप्शन के बाद ऑल का बटन भी दबा दीजिएगा, जिससे कि सभी नोटिफिकेशंस आपको रेगुलर बेसिस पे मिलते रहें। ये वाला जो टेलीग्राम चैनल है इसको ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। ये टेलीग्राम चैनल आपको सर्च करने में मिल जाएगा। जैसे आप ये लिखेंगे let's crack it Abhishek Gupta बिना किसी स्पेस के, तो ये चैनल आ जाएगा और इस चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं। Hello and welcome you all to Let's Crack It with Abhishek Gupta. तो ये है ट्वेंटी ऑफ OCTOBER के डेली CURRENT AFFAIRS। बहुत इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS गाइस, इनको आप डेली बेसिस कवर करते रहिएगा। अगर आपको कोई बैकलॉग बचा हुआ है तो उसको जरूर से जरूर कवर कर लीजिएगा, जिससे कि सारे CURRENT AFFAIRS आपको कवर हो जाएं। इसमें ए टू जेड जितनी भी न्यूज़ हो रही हैं, चाहे इंटरनेशनल इवेंट्स हों, चाहे राष्ट्रीय इवेंट हो और चाहे स्टेट के इवेंट हो, सब चीज़ें इसमें कवर की जाती हैं, तो आप इसको जरूर से जरूर देखिएगा। गाइस बताना चाहूँगा कि FRO Mains के लिए Test Series चल रही है और पटवारी लेखपाल एग्जाम के लिए और फॉरेस्ट गार्ड के एग्जाम के लिए भी Test Series चल रही है। आर ओ आर ओ सचिवालय का फुल प्रिपरेशन बैच चल रहा है। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट बैच है। अगर आपने ये प्राइम बैच चल रहा है इस टाइम पे, अगर आपने इसको ज्वाइन कर लिया तो इससे होने वाली जितनी भी आपकी तैयारी है सब हो जाएगी। आप जितने भी एग्जाम देना चाह रहे हैं, चाहे आप पीसीएस का एग्जाम दे रहे हैं, उत्तर प्रदेश पीसीएस 2023 देना चाहते हैं या बिहार पीसीएस भी दे रहे हैं, तो वो सब तैयारी आप इससे कर सकते हैं। साथ साथ CURRENT AFFAIRS की पीडीएफ्स आपको रेगुलर बेसिस मिलती रहेंगी और डेली एमसीक्यू प्रैक्टिस भी चल रही है। इन सभी ग्रुप्स में ज्वाइन करने के लिए seven double six five eight zero double four two one पर कॉल या मैसेज कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की न्यूज़। सबसे पहले जी एस टू से न्यूज़ आ रही है कि प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान जो है वो एक fixed day free of cost एक कॉम्प्रिहेंसिव और एक क्वालिटी एंटीनेटल केयर दे रहा है। यानी उनका कहना यह है कि एक निश्चित दिन पर निःशुल्क, व्यापक और गुणवत्तापूर्ण प्रसव पूर्व देखभाल प्रदान करता है। प्रसव पूर्व का मतलब ये हुआ कि जो लेडी प्रेग्नेंट है तो प्रेगनेंसी के टाइम पर उसको जो एंटीनेटल केयर मिलती है उसके टाइम पे कह रहा है ये। तो it provides a fixed day, यानी कि एक दिन फिक्स्ड होगा कि जिस दिन आपको फ्री इलाज मिलेगा, free of cost, assured, comprehensive और क्वालिटी एंटीनेटल केयर। वो कब होगा? Ninth day of every month, यानी कि हर महीने की जो नौवीं तारीख है, नौवां दिन है हर महीने का, उसको फ्री आपका चेकअप होगा, लेडीज़ का फ्री चेकअप होगा। In their second oblique tri third trimesters of pregnancy, यानी कि उनका जो दूसरा ट्राइमेस्टर है और तीसरा ट्राइमेस्टर है उसमें उनको फ्री चेकअप मिलेगा at designated government health facilities. तो जो गवर्नमेंट की हेल्थ फैसिलिटीज़ है, जैसे कि प्राइमरी हेल्थ केयर होता है, सेकेंडरी हेल्थ केयर होता है, उन जगहों पर। Under P M S M A programme private medical practitioners are also encouraged. और ये भी कहा जा रहा है भाई सरकारी वाले तो कर ही रहे हैं, साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि जो प्राइवेट मेडिकल प्रैक्टिशनर्स हैं यानी कि प्राइवेट डॉक्टर्स हैं, उनको भी इनकरेज किया जा रहा है कि भाई आप भी ये सर्विसेज यानी कि समाज के लिए कुछ सर्विसेज प्रोवाइड करें। To offer voluntary services at government health facilities. तो वॉलेंटरी सर्विसेज यानी जिनके लिए उनको कुछ ऐसा एक्स्ट्रा पे नहीं किया जाएगा और वो उसके लिए गवर्नमेंट हेल्थ फैसिलिटीज़ में जाके सर्विस प्रोवाइड करें। एवरेज लाइफ एक्सपेक्टेंसी की अगर हम बात करें, यानी कि जो जन्म के समय जो औसत आयु होती है, तो एवरेज लाइफ एक्सपेक्टेंसी जो बर्थ है वो 20 साल इम्प्रूव कर गई है, यानी कि पहले बहुत कम हुआ करती थी और अब 20 साल बढ़ गई है। यानी कि 1970 से 75 के टाइम पे 49.7 ईयर्स हुआ करती थी, अब 2015 से 19 के टाइम पे 69.7 ईयर्स हो गई है। यानी कि ये माना जाता है कि अगर कोई पर्सन भारत में जन्म लेता है तो एवरेज लाइफ जो मानी जाएगी जिस टाइम पे उसका जन्म होगा वो माना जाएगा कि वो करीब करीब 70 साल तक जिएगा, यानी 69.7 ईयर्स जिएगा। वो अलग बात है, सर्कमस्टेंसेस होते हैं, कोई एक्सीडेंट हो जाता है तो किसी की डेथ जल्दी हो जाती है और कुछ और ज़्यादा लंबा जीते हैं तो कुछ 90 साल 100 साल तक जीते हैं। तो अब ये डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन, लेकिन एवरेज लाइफ अगर पूरे देश की मानी जाए तो इस टाइम वो 70 साल है। तो लेटेस्ट रिपोर्ट जो आई है सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम की, उन्होंने जो डेटा पब्लिश किया है उनका कहना यह है कि एवरेज लाइफ एक्सपेक्टेंसी बर्थ पे 49.7 ईयर्स हुआ करती थी 1970-75 में, और ये बढ़कर 20 साल हो गई है, यानी कि 20 साल और बढ़ गई है और बढ़कर 69.7 साल हो गई है 2015-2019 के टाइम पे। Country has experienced notable improvement in child mortality. अभी भी बात है कि मृत्यु दर में अगर हम देखें तो बहुत ज़्यादा हमने इसमें एक्सपीरियंस करा है नोटेबल इंप्रूवमेंट, यानी कि बहुत ज़्यादा सुधार इसके अंदर देखा गया है। अंडर फाइव मोर्टेलिटी रेट अगर हम देखें, यानी कि पाँच साल से छोटे बच्चे जो जिनकी मृत्यु हो जाती थी, <clears throat> पहले 2014 में ऐसे 45 बच्चे 1000 बच्चों में से मर जाया करते थे भारत में अलग-अलग बीमारियों की वजह से। अब वो घटकर 35 रह गए हैं, यानी कि अपने आप में बहुत अच्छी बात है। और हमारी कोशिश ये है कि हम निरंतर इस जो ये क्वांटिटी है 35 बच्चों की डेथ होने की या 45 बच्चों की डेथ होने की, इसको हम कम करते चले जाएँ। नेक्स्ट आता है रूरल टेक्नोलॉजी एक्शन ग्रुप, यानी ग्रामीण प्रौद्योगिकी कार्य समूह। तो with the aim to develop demand driven prototype technologies, यानी कि हम कुछ ऐसी टेक्नोलॉजीज़ बना रहे हैं, यानी कि ग्रामीण क्षेत्रों में आवेदन के लिए मांग संचालित प्रोटोटाइप प्रौद्योगिकियों को विकसित करना इन रूरल एरियाज़ एक इनिशिएटिव है रूरल टेक्नोलॉजी एक्शन ग्रुप। इसको सपोर्ट कौन कर रहा है? इसको सपोर्ट कर रहे हैं principal scientific adviser to the government of India. अब कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएंगे कि इस टाइम पे भारत के जो भारत के प्राइम मिनिस्टर होते हैं उनके लिए प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइज़र कौन है।
जो उनको साइंस के बारे में, साइंस एंड टेक के बारे में उनको एडवाइस देते हैं। तो भारत के इस टाइम पे प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइज़र कौन है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएंगे। Accordingly the R U T A G centres को खोला गया है सात आई आई टीज़ में, जैसे कि मद्रास में, गुवाहाटी में, खड़गपुर में, Uttarakhand के Roorkee वाली जो आई I T है उसमें भी खोला गया है, दिल्ली, बॉम्बे, कानपुर में। These seven R U T A G centres develop the need based technologies. अब देखिए नीड बेस्ड यानी कि जो आपकी ज़रूरतें हैं उसके बेसिस पे कुछ प्रौद्योगिकी आए, उसके बेसिस पे टेक्नोलॉजी आएगी, उसको बनाने की बात की जा रही है। And the needs are identified by central and state government agencies. और नीड्स कौन बताएगा? नीड्स बताएगा आई आई टीज़ को कि सेंट्रल गवर्नमेंट की क्या नीड है, स्टेट गवर्नमेंट की क्या नीड है, या पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स हैं, पी एस यू है, एन जी ओज है, इनकी क्या नीड्स हैं, ये सब चीज़ें इन सेंटर्स को बताई जाएगी रूरल टेक्नोलॉजी एक्शन ग्रुप को, और वो फिर काम करेंगे कि क्या क्या नई नई टेक्नोलॉजी बनानी चाहिए। नेक्स्ट जी एस थ्री से न्यूज़ आती है सबसे पहले कि brief of major beneficiary oriented schemes. देखिए कुछ जो बेनिफिशियरी ओरिएंटेड स्कीम्स हैं, यानी कि कुछ लोग जो बेनिफिशियरी होते हैं, यानी जिन लोगों को लाभार्थी होते हैं, जिन लोगों को कुछ फ़ायदा मिलता है अलग अलग स्कीम से, उन स्कीम्स का एक छोटा सा ब्यौरा देके रख रखा है, वो देख लेते हैं। सबसे पहली स्कीम आती है पीएम किसान, यानी प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि। इसके तहत हर साल छः हज़ार रुपये मिलेंगे। तो scheme aims to supplement the financial needs, इसके तहत छः हज़ार रुपये मिलेंगे आपको एक साल के अंदर, और तीन इक्वल इंस्टॉलमेंट में, यानी दो दो हज़ार रुपये की इक्वल इंस्टॉलमेंट दी जाएगी हर चौथे महीने पे सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। फिर आती है प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना। तो इसमें एक सोशल सिक्योरिटी स्कीम है फॉर द स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स के लिए है, क्योंकि उनके पास हम मान के चल सकते हैं मिनिमल या no savings to provide for old age, क्योंकि उनके पास इतना पैसा बचता ही नहीं है कि जब वो ओल्ड एज में हों या उनके जो पेरेंट्स हैं ओल्ड एज के, वो उनकी कुछ मदद कर सकें। नेक्स्ट आता है राष्ट्रीय कृषि विकास योजना और remunerative approaches for agriculture and allied sector rejuvenation, यानी आर के वी वाई रफ्तार, यानी राष्ट्रीय कृषि विकास योजना कृषि और संबद्ध क्षेत्र के कायाकल्प के लिए लाभकारी दृष्टिकोण। तो इसका एम क्या है? इसका एम है making farming a remunerative economic activity, यानी इसका एम ये है आर के वी वाई रफ्तार का कि हम कुछ इस तरह से खेती करें जिससे कि वो रेम्यूनरेटिव हो, यानी कि हमें वापस में कुछ पैसा मिले उसका। ऐसा ना हो कि हमारी मेहनत तो बहुत ज़्यादा हो जाए लेकिन इतना रिटर्न हमें ना मिले। Through strengthening the farmers efforts, risk mitigation and promoting agri business entrepreneurship. Next आता है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। बहुत ही शानदार स्कीम चलाई थी प्रधानमंत्री द्वारा, लेकिन बीच बीच में कई सारी चीज़ों में इसमें दिक्कतें आई हैं। तो एक अफोर्डेबल क्रॉप इंश्योरेंस स्कीम है फार्मर्स के लिए against all non preventable natural risk, यानी कि एक क्रॉप इंश्योरेंस स्कीम है जो अफोर्डेबल है, बहुत ईजिली अफोर्ड कर सकता है कोई भी किसान। और कैसी रहेगी ये? नॉन प्रिवेंटेबल, यानी कि जिनको हम प्रिवेंट नहीं कर सकते। मान लेते हैं सूखा पड़ गया या बहुत ज़्यादा बरसात हो गई, कुछ भी ऐसी एक एक्टिविटी जो इंसान के बस में नहीं है, प्रकृति के बस में है और प्रकृति की वजह से हुई है, उस वजह से जो भी किसान का नुकसान होगा खेती का, तो उसको हम क्या कर सकते हैं, उसके लिए फसल बीमा योजना लाई गई थी। फिर आता है पर ड्रॉप मोर क्रॉप। तो पी एम के एस वाई यानी प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के तहत जो पर ड्रॉप मोर क्रॉप यानी कि प्रति बूंद अधिक फसल, mainly focus on water use efficiency, कि हम पानी का किस तरह से बहुत ही एफिशिएंट वे में इस्तेमाल करें at farm level through precision oblique micro irrigation, यानी कि बहुत ही माइक्रो इरिगेशन के तहत, यानी कि हम बहुत ही प्रिसाइसली उसमें खेती करें और वहाँ पे बहुत कम हम क्या करें, पानी को वेस्ट करें। Besides promoting precision irrigation, drip और sprinkler irrigation systems and better on farm water management. अब देखिए क्या क्या बताया जा रहा है कि आप ड्रिप सिस्टम लगाइए खेती करने के लिए, स्प्रिंकलर इरिगेशन सिस्टम लगाइए जिससे कि पानी की मात्रा कम उपयोग होगी और ज़्यादा एरिया में हम सिंचाई कर पाएंगे। नेक्स्ट आता है national honey and bee mission. तो राष्ट्रीय शहद और मधुमक्खी मिशन अगर हम देखें तो promoting and development of scientific bee keeping in the country, यानी देश भर के अंदर साइंटिफिकली, यानी कि आप वैज्ञानिक पूर्ण तरीके से, साइंटिफिक पूर्ण तरीके से आप क्या करें, मधुमक्खी पालन करें, तो उस चीज़ को बढ़ावा देने के लिए स्कीम लाई गई है। फिर आता है एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड यानी कृषि अवसंरचना कोष। तो medium to long term debt financing, तो मीडियम से लेकर लॉन्ग टर्म तक अगर हम देखें तो debt financing facility for investment in viable projects for post harvest management infrastructure and community farming assets through interest subvention and financial support. Next आता है interest subvention scheme. Interest subvention का मतलब ये हुआ कि ब्याज जो एक किसी किसान को देना था वो किसान न देके सरकार दे देगी। तो एम्स एट प्रोवाइडिंग एडिक्वेट और timely credit support by way of short term crop loan up to तीन लाख रुपए टू ऑल फार्मर्स, यानी सभी किसानों को क्रॉप के लिए यानी कि फसल के लोन के लिए तीन लाख रुपए का लोन मिल जाएगा सरकार की तरफ से, ये कहना है सरकार का इंटरेस्ट सबवेंशन स्कीम में। फिर बैम्बू मिशन चलाया गया सरकार के द्वारा कि बैम्बू मिशन इसे चलाया गया क्योंकि बैम्बू अपने आप में, बैम्बू पहले ट्री के अंदर आया करता था जिसकी वजह से उसको काटना मुश्किल हो जाता था। तो सरकार ने बैम्बू को 2019 में ट्री से ग्रास घोषित कर दिया कि ये घास है और घास आसानी से काटी जा सकती है। To increase the area under bamboo plantation in non forest government and private lands to supplement farm income and contribute towards resilience to climate change, मतलब इन सब चीज़ों के लिए इसको कहा गया है कि कृषि आय के पूरक के लिए है और गैर वन सरकारी और निजी भूमि में बांस को रोपण के तहत क्षेत्र को बढ़ाने के लिए, यानी कि जिससे कि हम बांस का क्षेत्र बढ़ा सकें और इससे क्योंकि नॉर्थ ईस्ट की इकनॉमी जो है बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है बैम्बू पे, वहाँ पे बहुत ज़्यादा काम होता है बैम्बू का क्योंकि वहाँ बैम्बू होता भी बहुत ज़्यादा है, बांस की फसल वहाँ पे बहुत ज़्यादा होती है, तो इसी वजह से वहाँ पे बैम्बू का काम बहुत ज़्यादा होता है।
नेक्स्ट आता है सॉइल हेल्थ मैनेजमेंट। इसके लिए सॉइल हेल्थ मैनेजमेंट कार्ड भी बनाया गया है, सॉइल हेल्थ कार्ड, जो ये बताता है कि एक मिट्टी के अंदर कौन-कौन से न्यूट्रिएंट्स हैं और किस-किस न्यूट्रिएंट की कमी है। पहले किसानों को ये नहीं पता होता था कि मिट्टी में किसकी कमी है, किस क्यों कौन बहुतायत में है, तो इस वजह से वो क्या करते थे, सारे तरह के जो मिनरल्स हुआ करते थे, सारी तरह के जो फर्टिलाइज़र्स हुआ करते थे वो डाल देते थे, जिससे मिट्टी की जो उपजाऊ शक्ति थी वो बढ़ने के बजाय क्या होती थी, घटने लगती थी। To develop and promote soil test based nutrient management, यानी आप पहले सॉइल को टेस्ट करो कि मिट्टी में कैसे कैसे न्यूट्रिएंट्स हैं, for enhancing nutrient use efficiency. Next आता है सबमिशन ऑन एग्रीकल्चर एक्सटेंशन, यानी कृषि विस्तार पर उपमिशन की अगर हम बात करें तो it aims at making the extension system farmer driven and farmer accountable by disseminating technology to farmers through new institutional arrangements. जैसे कि एक तो आत्मा स्कीम चलाई गई थी, एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी मैनेजमेंट एजेंसी, ये हर डिस्ट्रिक्ट लेवल पर बनाई गई है to operationalise extension reforms in a participatory mode, यानी कि हम कुछ रिफॉर्म्स लाएँ और कैसे हों, वो पार्टिसिपेटरी मोड में हों, यानी कि जो किसान हैं वो भी इसमें क्या करें, पार्टिसिपेट करें, वो भी इसके अंदर सहभागी बने। फिर नेक्स्ट आता है सबमिशन ऑन एग्रीकल्चर मैकेनाइजेशन। अभी तक भारत में जो खेती होती है वो बहुत कम होती है जो मशीन्स के द्वारा होती है, तो मशीन्स का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा किया जाए जिससे कि एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंट जो लोग हैं वो कम हो एग्रीकल्चर में और वो दूसरे रोज़गार देखें और मशीन्स का इस्तेमाल ज़्यादा करें, जिसके वजह से खेती की जो उपज है, यील्ड है, वो भी बढ़े। तो increase the reach of farm mechanisation to small and marginal farmers and to the regions जहाँ पे अवेलेबिलिटी जो है फार्म पावर की वो क्या है, वो कम है। नेक्स्ट आता है mission for integrated development of horticulture, यानी कि हॉर्टिकल्चर का किस प्रकार से आप इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट करें, तो उसके लिए कहा जा रहा है stimulate holistic growth of the horticulture sector, कि एक समग्र तरीके से हॉर्टिकल्चर का, जिसके अंदर फूलों की बागवानी कहें, फलों का कहें या सब्जियों का कहें खेती, उसको हम किस तरह से बढ़ाएं, तो हॉर्टिकल्चर सेक्टर की बात की जा रही है through area based regionally differentiated strategies. इसमें ये भी देखना पड़ेगा कि कौन सा एरिया किस तरह की फसल के लिए सूटेबल है। इन्वॉल्वमेंट टेक्नोलॉजी प्रमोशन, कि टेक्नोलॉजी को किस तरह से प्रमोट करें, extension, post harvest management, processing, making, marketing in consonance with comparative advantage of each state oblique region and its diverse agro climatic features. Next आता है submission on seed and planting material की जो सबमिशन है सीड पे और प्लांटिंग मटेरियल पे अगर हम देखें तो बीज के ऊपर और जो प्लांट करने के लिए जो, अ, हम कलियाँ लगाते हैं किन्हीं किन्हीं चीज़ों की, तो उसके मटेरियल के ऊपर बात की जा रही है कि प्रोडक्शन और मल्टीप्लिकेशन ऑफ हाई यील्डिंग, जो बहुत ज़्यादा यील्ड करें यानी कि उच्च उपज वाले क्या हों, प्रमाणित यानी सर्टिफाइड और क्वालिटी गुणवत्तापूर्ण जो सीड्स हैं सभी क्रॉप्स के लिए वो किसानों के पास अवेलेबल होने चाहिए। देखिए ये सब चीज़ें सरकार काम कर रही है इन सब चीज़ों के ऊपर, अगर कभी भी आता है कि government, what has government done, यानी गवर्नमेंट ने क्या किया है किसानों के लिए, तो आप इन सभी स्कीम्स को लिख सकते हैं। अगर आप ये स्कीम्स के नाम लिख के आएंगे बहुत अच्छे मार्क्स आपको मिलेंगे। और आपके Prelims पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है ही कि जो एम सी क्यू टाइप के सवाल आते हैं उसमें भी आ सकते हैं कि किसमें क्या स्कीम है, कौन सी स्कीम के तहत क्या हो रहा है, ये सब आपको पता होना चाहिए कि कौन सी स्कीम किसके लिए लाई गई है। फिर नेक्स्ट आता है नेशनल फूड सिक्योरिटी मिशन। इस ये तो बहुत ही फेमस रहा है, एन एफ एस ए एक्ट दो हज़ार तेरह के बाद आया था और इसके तहत बहुत ज़्यादा मात्रा में अनाज और गेहूं, अनाज और चावल प्रोवाइड किया गया है लोगों को कोरोना के टाइम पे। तो इंक्रीजिंग प्रोडक्शन, अब इसके तहत चाह रहे हैं कि चावल का, गेहूं का, दालों का और जो मोटे अनाज हैं उनका जो प्रोडक्शन है उसको बढ़ाया जाना चाहिए। न्यूट्री सीरियल्स हैं जैसे कि ज्वार, बाजरा, रागी और छोटे मिलेट्स हैं। फिर कमर्शियल क्रॉप्स हैं जैसे कि jute, cotton, sugar cane, oil seeds, oil palm, इन सब का बढ़ाना ज़रूरी है भारत में, क्योंकि भारत में जो खप, इनकी जो खपत है वो बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। फिर नेक्स्ट आता है integrated scheme for agriculture marketing, यानी कृषि विपणन के लिए, यानी कि मार्केटिंग करने के लिए एक हमारे पास इंटीग्रेटेड स्कीम होनी चाहिए। To develop marketing infrastructure to effectively handle and manage marketable surpluses of agricultural and allied produce. तो इसमें हॉर्टिकल्चर की बात भी आती है, लाइव स्टॉक है, पोल्ट्री है, fishery, bamboo, minor forest produce और जैसे कि जिससे कि हम क्या कर सकें, फार्मर की जो इनकम है वो क्या कर सकें, एनहेंस कर सकें। फिर आता है फार्म, जो फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन है, दस हज़ार ऑर्गेनाइजेशन खोलने की बात की गई थी कि छोटे और छोटे मोटे जो छोटे हैं और मझले किसान हैं उनको जोड़कर हम क्या बना दें, एफ पी ओ बनाएं, यानी कि फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन बनाएं, और वो कितनी मात्रा में बनाई जाने की बात की जा रही है, दस हज़ार। इसके बाद नेक्स्ट आता है कि फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री की अगर हम बात करें कि आत्मनिर्भर भारत प्रोग्राम के तहत कि जो भारत को कहा गया है कि भारत सेल्फ डिपेंडेंट बने, आत्मनिर्भर बने, तो उसमें बेसिक भारत के साथ दिक्कत क्या थी, कहने का मतलब ये है कि भारत वैसे तो फार्मेसी के अंदर अगर हम देखें, दवाई के क्षेत्र में देखें तो हम दुनिया के लिए आ, मेकर हैं, मैन्युफैक्चरर हैं दवाइयों के, लेकिन दिक्कत ये है कि उस दवाई को बनाने के लिए जो की इंग्रेडिएंट्स चाहिए, एक्टिव की इंग्रेडिएंट्स चाहिए, यानी कि जो बेसिक मटेरियल होता है वो हमारे यहाँ है ही नहीं। उसके लिए भारत को खुद किसी दूसरे देश पे डिपेंड होना पड़ रहा है। तो इतनी इंडस्ट्रीज़ का भी क्या फ़ायदा होगा कि अगर हमारे पास वो रॉ मटेरियल ही नहीं आएगा तो हमारी वो इंडस्ट्रीज़ भी ठप पड़ी रहेंगी। तो हमें उस रॉ मटेरियल के अंदर भी क्या होना है, आत्मनिर्भर होना है, जिससे कि हम सेल्फ डिपेंडेंट हों और किसी दूसरे देश पे हमें डिपेंड ना होना पड़े रॉ मटेरियल के लिए। इंडियन फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री तीसरी सबसे बड़ी इंडस्ट्री है in the world by volume. India export करता है फार्मास्यूटिकल्स करीब करीब एक लाख पचहत्तर हज़ार करोड़ रुपए का दो हज़ार इक्कीस बाईस में उसने इतना इतना ज़्यादा उसने इसको क्या किया है, एक्सपोर्ट किया है, इंक्लूडिंग बल्क ड्रग्स और ड्रग इंटरमीडिएट्स।
यानी कि बहुत बहुत बड़ी मात्रा में ड्रग्स को, यानी ड्रग्स का मतलब यहाँ पे दवाई है, नारकोटिक्स वाली चीज़ें नहीं है। इंडिया एक्सपोर्टेड अबाउट तैंतीस हज़ार तीन सौ इक्कीस करोड़ रुपए एंड इम्पोर्टेड रुपीज़ इतना करोड़ वर्थ ए पी आई। अब यहाँ पे आपको समझने वाली बात है, यहीं से दिक्कत सारी शुरू हो रही है कि ये जो ए पी आई हैं, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स, यानी जिसकी वजह से दवाई बनती है, भारत ने एक्सपोर्ट किया है तैंतीस हज़ार करोड़ रुपए का और इम्पोर्ट किया है पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए का। हमें इसी चीज़ पे वार करना है कि ये जो हमें इम्पोर्ट करना पड़ रहा है वो हम इम्पोर्ट ना करें, वो हमारे यहाँ खुद के यहाँ मैन्युफैक्चरिंग उसकी होनी चाहिए। To make the country आत्मनिर्भर इन ए पी आई और ड्रग इंटरमीडिएट्स, डिपार्टमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल ने तीन स्कीम्स को इम्प्लीमेंट किया है। पहली है प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम। तो इसके तहत क्या हो रहा है, promotion of domestic manufacturing of critical key starting materials, यानी कि हम किस तरह से जो क्रिटिकल है, यानी कि जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी, अ, स्टार्टिंग मटेरियल है जिसकी वजह से दवाई बननी शुरू होती है, उसको हम किस तरह से बढ़ाएं, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स की उपज को कैसे बढ़ाएं भारत के अंदर, और इसके लिए फाइनेंशियल आउटले दिया गया है कितना, सात हज़ार करोड़ रुपए के आसपास, और इसका टेन्योर है दो हज़ार बीस से लेके दो हज़ार उनतीस तीस तक, यानी दस साल के लिए इतना पैसा खर्च किया जाएगा इस चीज़ के ऊपर। फिर आता है production linked incentive scheme for pharmaceuticals with a financial outlay of rupees पंद्रह हज़ार करोड़ रुपये, और इसका टेन्योर है दो हज़ार बीस से वही दो हज़ार अट्ठाईस उनतीस तक, और इसमें फाइनेंशियल इंसेंटिव दिया जाएगा पचपन सिलेक्टेड एप्लीकेंट्स के लिए जो अलग-अलग मैन्युफैक्चर करेंगे अलग-अलग प्रोडक्ट्स को छः सालों के लिए। स्कीम जो है promotion of bulk drug parks, फिर एक बल्क ड्रग पार्क्स भी बनाए गए हैं भारत के अंदर, यानी कि वहाँ पे बहुत बड़ी मात्रा में दवाएँ बनाई जाएंगी with a financial outlay of rupees तीन हज़ार करोड़ रुपये। तो तीन हज़ार करोड़ रुपये से एक फाइनेंशियल आउटले दिया गया है कि तीन भारत में बल्क ड्रग पार्क बनाए जाएंगे, एक एक हज़ार करोड़ रुपये एक एक पार्क को दिया जाएगा। टेन्योर रहेगा दो हज़ार बीस इक्कीस से दो हज़ार चौबीस पच्चीस का। इसमें तीन राज्यों में तीन बल्क ड्रग पार्क बनाए जाएंगे और, अ, सभी को एक एक हज़ार करोड़ रुपए मिलेंगे। फिर बल्क ड्रग पार्क की अगर हम बात करें तो डिपार्टमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल्स इंप्लीमेंट कर रही है स्कीम को, जिसमें हमें कितने बल्क ड्रग पार्क लगाने हैं, तीन लगाने हैं। ये इंपॉर्टेंट बात है कि तीन बल्क ड्रग पार्क की बात की गई है और सबको एक एक हज़ार करोड़ रुपये मिलेंगे, एक एक हज़ार करोड़ रुपये पर पार्क मिलेंगे, या सत्तर परसेंट प्रोजेक्ट कॉस्ट की मिलेगी। नब्बे परसेंट मिलेगा नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स में, जिसमें Uttarakhand भी आता है, और बाकी में कम होगा, बाकी में सेवेंटी परसेंट है। टोटल फाइनेंशियल आउटले जो है स्कीम की वो तीन हज़ार करोड़ रुपए है, और ये स्कीम कब से कब तक चलेगी, दो हज़ार बीस इक्कीस से दो हज़ार चौबीस पच्चीस तक। और नेक्स्ट आता है लास्ट एक Prelims के फैक्ट देख लेते हैं कि श्री अतुलानंद गोस्वामी जो है ये असमीज राइटर हैं, इनके भी हाल फिलहाल में डेथ हुई है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जब इनकी डेथ हुई है तो पूछा सकता है आपसे कि अतुलानंद गोस्वामी भी न्यूज़ में रहे हैं, ये किस चीज़ के लिए फेमस थे, तो ये असमीज राइटर थे। तो इसी के साथ ये करंट अफेयर्स कंप्लीट होते हैं गाइस। इसमें आपको कोई भी डाउट आता है, कोई भी आपका फीडबैक है, सेशन है, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा। चलिए बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you and bye bye.